Hello everyone, welcome to online study point. दोस्तों, आज के वीडियो में हम सभी इंपॉर्टेंट पदाधिकारियों के वेतनमान से रिलेटेड क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। यदि आप लोगों ने कभी भी कोई सा भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम दिया है तो आप लोगों ने वेतनमान से रिलेटेड क्वेश्चन ज़रूर देखा होगा। वेतनमान से रिलेटेड क्वेश्चन एक न एक क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं किसी भी एग्जाम में। तो आज हम वेतनमान को याद करने की ट्रिक समझेंगे। यदि ट्रिक आपको पसंद आती है तो अपने स्टडी रिलेटेड ग्रुप में शेयर जरूर करिएगा। हम सभी पदाधिकारियों के वेतन डिस्कस नहीं करेंगे, केवल उन्हीं पदाधिकारियों के वेतनमान डिस्कस करेंगे जो बार बार मोस्टली पूछे जाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसकी ट्रिक। एक ट्रिक मैं आपको बता दूं, सभी जितने भी वेतनमान हैं उसको हम पचास हज़ार से पाँच लाख के बीच में डिस्ट्रीब्यूट करने वाले हैं, क्योंकि इन्हीं के बीच से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसे मैंने पांच पार्टों में डिवाइड किया है। पचास हज़ार मतलब ज़ीरो से एक लाख के बीच में मैंने एक संख्या चुनी है पचास हज़ार, और एक लाख से दो लाख के बीच में मैंने एक संख्या चुनी है एक लाख साठ हज़ार, दो से तीन लाख के बीच में मैंने तीन संख्या चुनी है, और चार लाख, तीन से चार लाख के बीच में एक संख्या और चार से पाँच लाख के बीच में दो संख्याएं चुनी हैं। ठीक है, आप केवल सरसरी नज़र डालिए इन संख्याओं पे। मैं आगे एक बात बता दूं, जो सबसे कम सैलरी मिलती है, जो सबसे कम सैलरी मिलती है वह मिलती है सांसद को, और जो सबसे ज़्यादा सैलरी मिलती है वह मिलती है भारत के प्रथम नागरिक को। और भारत का प्रथम नागरिक कौन होता है? राष्ट्रपति। तो हम सैलरी पचास हज़ार से लेके पाँच लाख के बीच में डिस्ट्रीब्यूट करने वाले हैं। मैंने क्या कहा, सबसे कम सैलरी किसको मिलती है? सांसद को। तो सबसे कम सैलरी कितनी है? पचास हज़ार। पचास हज़ार सैलरी है सांसद की। अब आप सभी जानते हैं सांसद मिलकर प्रधानमंत्री जी को चुनते हैं। सांसद मिलकर किसे चुनते हैं? प्रधानमंत्री जी को। इसलिए उससे थोड़ी ज़्यादा तनख्वाह है प्रधानमंत्री जी की। किसकी? प्रधानमंत्री जी की। अच्छा, तीसरा पार्ट याद करने की एक ट्रिक है मेरे हिसाब से ये कि आप देखेंगे जितने भी गैर राजनीतिक पद हैं, गैर राजनीतिक पद का मतलब जैसे कि सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश हो गया, उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश हो गया, आरबीआई का गवर्नर हो गया, आरबीआई के डिप्टी गवर्नर हो गए, आर्मी प्रमुख हो गए, यूपीएसआई यूपीएससी के जो प्रमुख है वो हो गए, या मुख्य निर्वाचन आयुक्त हो गए। जितने भी गैर सरकारी पद हैं, सॉरी गैर सरकारी नहीं, गैर राजनीतिक पद हैं, उनकी जो सैलरी है इन्हीं में से डिसाइड होती है, इन्हीं में से डिसाइड होती है गैर राजनीतिक पदाधिकारियों की मोस्टली। फिर अगला हम देखते हैं तीन लाख पचास हज़ार। इन इन लास्ट के तीन याद करने की एक बहुत आसान ट्रिक है। मैंने क्या कहा, सबसे ज़्यादा मिलती है राष्ट्रपति को, सबसे ज़्यादा है पा-, पाँच लाख, पाँच लाख मिलती है राष्ट्रपति को, उससे थोड़ी कम मिलेगी वाइस प्रेसिडेंट को यानी कि उपराष्ट्रपति को, और उससे थोड़ी कम मिलेगी राज्यपाल को। कितनी मिलेगी? तीन लाख पचास हज़ार रुपये। लास्ट की दो और स्टार्टिंग की दो याद करना दोस्तों बहुत ईजी है। मैंने क्या कहा, सबसे कम किसे मिलती है? सांसद को। तो सबसे कम संख्या क्या है? पचास हज़ार। और सांसद ही किसे चुनते हैं? प्रधानमंत्री को। तो प्रधानमंत्री जी की सैलरी है एक लाख साठ हज़ार रुपये।
अब लास्ट के नीचे तीन चलिए तो देखिए सबसे ऊपर पे जाइए आप, सबसे ज़्यादा मिलती है राष्ट्रपति को, उससे एक लाख कम जस्ट मिलती है उपराष्ट्रपति को, और उससे जस्ट पचास हज़ार कम मिलती है राज्यपाल को, ठीक है। अब जो बीच के हैं, बीच के तीन वेतनमान हैं, इसको याद करने की मैंने बता दी, जितने भी गैर सरकारी पद हैं मोस्टली उनकी सैलरी इन्हीं से डिसाइड होती है। नाम भी मैंने बता दिए हैं। सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश, सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश मतलब सबसे बड़ा है ना, सबसे बड़ा सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश होता है, तो उसे सैलरी मिलती है दो लाख अस्सी हज़ार रुपये, सबसे ज़्यादा। उससे छोटा क्या होता है? उससे छोटा होता है उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश, उसे भी सैलरी दो लाख पचास हज़ार मिलती है। और यदि उच्च न्यायालय के अन्य न्यायाधीशों की बात करें तो उनको इनसे मात्र पच्चीस हज़ार कम मिलता है। यदि उच्च न्यायालय की मुख्य न्यायाधीश की सैलरी दो लाख पचास हज़ार है तो इनसे मात्र कम यानी कि दो लाख पच्चीस हज़ार मिलती है अन्य न्यायाधीशों को, ठीक है। और एक चीज़ मैं बता दूं, जो मैंने आपको कुछ अन्य पद बताए हैं, जैसे कि आर्मी प्रमुख हो गए, यूपीएससी प्रमुख हो गए, कैबिनेट सचिव हो गए, निर्वाच मुख्य निर्वाचन आयुक्त हो गए, इन सभी की सैलरी, इन सभी की सैलरी दो लाख पचास हज़ार होती है। यदि आप लोगों को गैर राजनीतिक पद पूछा गया है एग्जाम में और ऑप्शन में ढाई लाख है और आपको आंसर पता भी नहीं है और यदि आपके एग्जाम में माइनस मार्किंग नहीं है तो आप आंख बंद करके ढाई लाख टिक कराइए, आपका आंसर सही होगा। अब मैंने क्या कहा है कि सबसे ज़्यादा सैलरी किसकी होती है? राष्ट्रपति जी की। कितनी होती है? पाँच लाख रुपए। कितनी? पाँच लाख रुपए सैलरी होती है राष्ट्रपति जी की। अच्छा, चार लाख सैलरी याद करने की एक ट्रिक मैं बताती हूँ। जो चार लाख सैलरी है वो लोकसभा के अध्यक्ष और राज्यसभा के अध्यक्ष को मिलती है। किसे मिलती है? लोकसभा के अध्यक्ष और राज्यसभा के अध्यक्ष को। तो लोकसभा के अध्यक्ष कौन है? ओम प्रकाश बिरला जी। और जो राज्यसभा का पदेन सभापति होता है वही तो उपराष्ट्रपति होता है, वही उपराष्ट्रपति होता है। आप लोगों ने पढ़ा ही होगा कि राज्यसभा का जो पदेन सभापति होता है वह उपराष्ट्रपति होता है। तो आप ये कह लीजिए कि उपराष्ट्रपति की सैलरी चार लाख है या राज्यसभा के पदेन सभापति की सैलरी चार लाख है, बात उतनी ही है। यानी कि लोकसभा और राज्यसभा के जो अध्यक्ष उनकी सैलरी होती है चार लाख रुपए, पाँच लाख राष्ट्रपति और साढ़े तीन लाख सैलरी होती है राज्यपाल की। तो चलिए कुछ एमसीक्यू हम सॉल्व कर लेते हैं। हमारा पहला प्रश्न है, राष्ट्रपति का वेतनमान कितना होता है? सर्वाधिक होता है यानी कि पाँच लाख रुपए। और उपराष्ट्रपति का वेतन आप उपराष्ट्रपति कह लीजिए या राज्यसभा का अध्यक्ष, राज्यसभा का पदेन सभापति कह लीजिए, सैलरी राष्ट्रपति से थोड़ी कम यानी कि चार लाख रुपए। हमारा अगला है राज्यपाल का वेतन। राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, उसके बाद राज्यपाल। राज्यपाल का वेतन उपराष्ट्रपति से थोड़ा कम यानी कि साढ़े तीन लाख रुपए। सॉरी, यहाँ पे तीन लाख पचास हजार होगा, इसे मैं मॉडिफाई कर दूंगी। तीन लाख पचास हजार सैलरी होती है राज्यपाल की।
हमारा अगला है लोकसभा का अध्यक्ष का वेतन। मैंने क्या कहा? लोकसभा कह लो या राज्यसभा कह लो, लोकसभा और राज्यसभा दोनों के अध्यक्ष का वेतन समान होता है, यानी कि राष्ट्रपति जी से थोड़ा कम। थोड़ा कम कितना मतलब एक लाख कम, यानी कि चार लाख रुपए सैलरी होती है लोकसभा अध्यक्ष की। हमारा अगला प्रश्न है, सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश का वेतन कितना होता है? तो आपने ये ये वाला आपको याद ही होगा, दो लाख अस्सी हज़ार, दो लाख पचास हज़ार, दो लाख पच्चीस हज़ार। तो सर्वाधिक इसमें कितना है? दो लाख अस्सी हज़ार। और सर्वोच्च कौन होता है? सर्वोच्च न्यायालय। तो सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की सैलरी है दो लाख अस्सी हज़ार रुपये। और यदि सर्वोच्च न्यायालय के अन्य न्यायाधीशों का वेतन पूछा जाए तो वह है दो लाख पचास हज़ार रुपये। और यदि आपको उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश का वेतन पूछा जाए तो उच्च न्यायालय सर्वोच्च न्यायालय से थोड़ा छोटा होता है, इसलिए दो लाख पचास हज़ार सैलरी है उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की। और उच्च न्यायालय के जो अन्य न्यायाधीश हैं उनकी सैलरी होती है दो लाख पच्चीस हज़ार। तो ये भी आप याद रखिएगा। फिर आगे आता है आरबीआई के गवर्नर का वेतनमान कितना होता है। मैंने क्या कहा, जो इस लाइन में आते हैं, मतलब दो से तीन लाख के बीच में जो मैंने तीन आपको डिजिट बताए हैं, दो लाख पच्चीस हज़ार, दो लाख पचास हज़ार और दो लाख अस्सी हज़ार, जो राजनीति से जुड़े नहीं हैं, ठीक है, उनका वेतनमान इन्हीं से निर्धारित होता है मोस्टली। तो देखिए आरबीआई के गवर्नर का, जो गवर्नर का वेतनमान होता है वह होता है दो लाख पचास हज़ार रुपये और उनके डिप्टी गवर्नर का वेतनमान कितना होता है, वह होता है दो लाख पच्चीस हज़ार रुपये। आरबीआई के गवर्नर कौन है? आरबीआई के गवर्नर है शक्तिकांत दास जी। और हाल ही में आरबीआई के डिप्टी गवर्नर भी नियुक्त हुए हैं, उनका नाम क्या है? उनका नाम है, आपको कमेंट बॉक्स में करना है कि आरबीआई के डिप्टी गवर्नर का नाम क्या है। हमारा अगला प्रश्न है, जल थल वायु सेना के अध्यक्ष का वेतन कितना होता है? तो आप केवल ये देखिए क्या ये राजनीतिक पद है या गैर राजनीतिक पद है। आप गैर राजनीतिक पद और राजनीतिक पद से समझ क्या रहे हैं? तो मेरे कहने का मतलब ये है कि आप तो जल थल वायु सेना के अध्यक्ष के लिए वोट नहीं करते ना, तो यह है गैर राजनीतिक पद, है ना। और गैर राजनीतिक पद की सैलरी मैंने क्या बताई थी, ढाई लाख ही होती है। आप केवल राजनीतिक और गैर राजनीतिक पद में डिस्ट्रीब्यूट करिए। हमारा अगला प्रश्न है, यूपीएससी के प्रमुख का वेतन। आप यूपीएससी के लिए भी वेट नहीं, वोट नहीं करते हैं, तो यूपीएससी के जो प्रमुख होते हैं उनका वेतन भी होता है ढाई लाख रुपए। मोस्टली ढाई लाख ही पूछा जाता है। और यूपीएससी के प्रमुख कौन है हाल में? वह है अरविंद सक्सेना जी। हमारा अगला प्रश्न है, कैबिनेट सचिव का वेतनमान कितना होता है? सेम ढाई लाख होता है। हमारा अगला प्रश्न है, मुख्य निर्वाचन आयुक्त का वेतन कितना होता है? तो सबसे पहले मुख्य निर्वाचन आयुक्त है कौन? वह है सुनील अरोड़ा जी, और वह तेईसवें नंबर के मुख्य चुनाव आयुक्त हैं। इनकी भी सैलरी होती है ढाई लाख रुपए, क्योंकि इन्हें हम वोट नहीं देते हैं।
हमारा अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री जी का वेतन कितना होता है? प्रधानमंत्री जी का वेतन, आप वो डिजिट याद कीजिए, मैंने एक लाख से दो लाख के बीच में केवल एक ही डिजिट बताई थी, सांसद से थोड़ी ज़्यादा, यानी कि एक लाख साठ हज़ार सैलरी होती है प्रधानमंत्री जी की। और सबसे कम कितनी होती है? सबसे कम होती है सांसद की वेतन। सांसद की वेतन कितनी होती है? सबसे कम, यानी कि पचास हज़ार रुपये। और एक चीज़ मैं यहाँ पे बताना भूल गई, आप लोगों को मैंने मुख्यमंत्री और विधायक की सैलरी नहीं बताया, तो इसलिए मैंने नहीं बताया क्योंकि अलग-अलग राज्यों में विधायक और मुख्यमंत्री की सैलरी अलग-अलग होती हैं, इसलिए मैंने यहाँ पे विधायक और मुख्यमंत्री की सैलरी का नहीं बताया है। मैं आप लोगों को एक चीज़ बताना चाहती हूँ जो राज्यपाल से रिलेटेड मैंने बताया नहीं है, मैं आपको बता देती हूँ। मैंने क्या बताया है कि राज्यपाल का वेतनमान कितना होता है, तो राज्यपाल का वेतनमान होता है साढ़े तीन लाख रुपए। कितना होता है? साढ़े तीन लाख रुपए। लेकिन यहाँ पे मैं एक चीज़ आप लोगों को बताना भूल गई कि जो राज्यपाल होते हैं, है ना, आप लोगों ने देखा होगा कुछ समय पहले ही, अब तो आनंदीबेन आनंदीबेन जो पटेल हैं वो उत्तर प्रदेश की राज्यपाल हो गई हैं, है ना। उसके पहले उनके पास मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ दोनों का एडिशनल चार्ज था। तो क्या मध्य प्रदेश भी उनको साढ़े तीन लाख देगा और छत्तीसगढ़ भी साढ़े तीन लाख देगा? ऐसा नहीं है। यदि किसी भी गवर्नर के पास किसी अन्य राज्य का एडिशनल चार्ज है तो ये जो साढ़े तीन लाख रुपए हैं वो दोनों राज्य मिलकर डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, मतलब दोनों राज्य मिलकर साढ़े तीन लाख रुपए देते हैं उस राज्यपाल को। तो ये भी आपको याद रखना है। और ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और आई होप ये वीडियो आप लोग को अच्छा लगा होगा। यदि अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे शेयर कीजिए। और जल्द ही आप लोग को विटामिन से रिलेटेड ट्रिक मिल जाएगी, विटामिन और उसके जो रोग होते हैं और विटामिन के जो रासायनिक नाम होते हैं उससे रिलेटेड आप लोगों को एक ट्रिक मिल जाएगी। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। आई होप वीडियो पसंद आया होगा। Thank you so much.